चलिए बनाते हैं जाड़ों के लिए बहुत ही मज़ेदार सा स्वादिष्ट और मसालेदार गाजर मूली का चटपटा सा अचार, जिसे हम बिना धूप दिखाए मिनटों में बनाकर तैयार कर लेंगे। और इसी के साथ हम बनाएंगे एक बहुत ही स्वादिष्ट सा मसाला, जिसे आप बहुत सारे अचारों में यूज़ कर सकते हैं। तो hello friends, welcome to food junction by Neha. आइए स्टार्ट करते हैं मूली और गाजर का चटपटा सा अचार बनाना। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने ले ली है गाजर, एक मूली क्योंकि ये थोड़े बड़े साइज़ की मूली है, कुछ हरी मिर्ची। हरी मिर्च का टेस्ट इस अचार में बहुत ही अच्छा आता है। इसको हम अच्छे से धो लेंगे, पोंछ लेंगे और इसके डंठल को अलग कर लेंगे। अगर आप डंठल को अलग नहीं करेंगे तो अचार ख़राब होने का डर रहेगा, तो इसके डंठल को अच्छे से निकाल देंगे। इन्हें भी मैंने वॉश कर लिया है और यहाँ पे लिया है थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा। इन सभी चीज़ों का अचार विंटर में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और बहुत ही जल्दी बन भी जाता है। तो सबसे पहले देखिए, हम यहाँ पे एक कॉटन के कपड़े पर इन हरी मिर्चों को रखेंगे और इनको पोंछ लेंगे। पोंछने का फ़ायदा ये है कि अगर इसमें थोड़ी सी भी नमी होगी तो वो ख़त्म हो जाएगी और अचार लंबे समय तक ऐसे ही स्वादिष्ट बना रहेगा। तो चलिए अब इन सब्जियों को कट कर लेते हैं। तो दोस्तों, अचार खाने के साथ साथ देखने में भी थोड़ा सा तो अट्रैक्टिव लगना ही चाहिए, तो इसलिए हम यहाँ पे बहुत ध्यान से सभी सब्जियों को इक्वली कट कर लेंगे। तो देखिए, पहले मैंने इसको इतने साइज़ में कट कर लिया है और अब हम इसको बीच में से कट करेंगे और इनके फिंगर्स काट लेंगे ताकि अचार देखने में भी उतना ही मज़ेदार लगे। तो देखिए, इस तरीके से मैंने पहले इसे लंबाई में से दो भागों में कट कर लिया है और अब हम इसके छोटे-छोटे पीसेस कट कर लेंगे, जैसे फ्रेंच फ्राइज़ के करते हैं ना, उसी तरीके से हम इनको लंबाई में कट कर लेंगे। तो इस तरीके से सारे पीसेस एक सार और इक्वली लगेंगे। तो चलिए मैं सभी के पीसेस इसी तरीके से कट कर लेती हूँ और अब गाजर को भी हम इसी तरीके से लंबाई में कट कर लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। देखिए, इस वाली गाजर का जो तना है वो थोड़ा मोटा है तो मैंने उसको अलग निकाल दिया है। दोस्तों, मैंने आपके साथ काफ़ी तरह-तरह के अचार की वीडियोस को शेयर करा है, तो मैं उन सभी के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगी, आप उन्हें भी ज़रूर देखिएगा। वो अचार ऐसे हैं जो सालों साल बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे और खाने के स्वाद को चार गुना बढ़ा देंगे। देखिए, अदरक को भी इसी तरीके से लंबाई में कट कर लिया था और अब हम मिर्चों को भी लंबाई में कट करेंगे और अगर ज़्यादा लंबी मिर्च है तो उसको बीच में से भी दो भागों में काट लेंगे। तो आप कैंची से या फिर चाकू की मदद से भी इन मिर्चियों को कट कर सकती हैं, जैसे भी आपको आसान लगे। बस ध्यान रहे बाद में आप हाथों को अच्छे से वॉश कर लें। और अगर आपको तीखा थोड़ा कम पसंद है तो आप इनकी जगह मोटी वाली मिर्ची का भी यूज़ कर सकती हैं। तो यहाँ देखिए सभी सब्जियाँ कट हो गई है। चलिए अब बना लेते हैं अचार की जान, अचार का मसाला। तो गैस पर रख लेते हैं एक पैन और इसमें ऐड कर लेते हैं दो चम्मच सौंफ। सौंफ तो अचार के मसाले का मेन इंग्रेडिएंट होता है। चलिए अब इसमें ऐड कर लेते हैं आधा चम्मच मेथी दाना और आधा चम्मच अजवाइन। इसी के साथ ऐड करेंगे आधा चम्मच जीरा। ये सभी मसाले अचार को टेस्ट भी देंगे और डाइजेशन में भी हेल्प करेंगे। अब बारी है राई की। तो यहाँ पे मैं दो चम्मच राई का यूज़ कर रही हूँ। अचार को खट्टापन देने के लिए राई का यूज़ किया जाता है और इसी के साथ इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच सरसों। आप चाहें तो सरसों की जगह दो चम्मच राई ही ऐड और कर सकते हैं या फिर पीली सरसों की जगह काली सरसों का भी यूज़ कर सकते हैं। जो भी आपके पास इजीली अवेलेबल हो, किसी भी चीज़ को ऐसे मत करिए कि आप उसकी वजह से अचार ना डाल पाएँ। पर अगर आप इसी तरीके से अचार का मसाला तैयार करेंगे तो 100% आपका मसाला भी बहुत ही टेस्टी बनेगा। इनको हल्का सा रोस्ट कर लेंगे ताकि अगर इनमें कुछ नमी हो तो वो ख़त्म हो जाए और इन मसालों के फ्लेवर उभर कर आए। तो देखिए बहुत ही हल्का सा इन्हें रोस्ट करना है और इनमें से हल्की सी खुशबू भी आने लगी है। गैस की फ्लेम को कर लेते हैं बंद और इनको ठंडा कर कर इन्हें दरदरा सा पीस लेंगे। इन मसालों को मिक्सी के जार में पलट लेते हैं और वापस से इस कढ़ाई को रख लेते हैं। अब इसमें ऐड कर लेते हैं एक कटोरी भरकर सरसों का तेल। सरसों के तेल में सल्फर होता है जो कि अचार को ख़राब होने से बचाता है और अचार के स्वाद को भी चार गुना बढ़ा देता है। इसको हल्का सा गरम कर लेंगे। देखिए बबल्स आने लगे हैं और तेल अच्छे से गर्म हो गया है। इसकी फ्लेम को बंद कर देते हैं। और यहाँ देखिए ये मसाले भी ठंडे हो गए हैं। चलिए इनको पीस लेते हैं और इन्हें हमें दरदरा सा पीसना है, बिल्कुल बारीक पाउडर नहीं बनाना है। मिक्सी को पल्स पे चलाना है और दरदरा सा पाउडर तैयार करना है। तो अब आ रही है इनमें कुछ सूखे इंग्रेडिएंट मिलाने की। तो सबसे पहले इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। ये बहुत ज़्यादा तीखी नहीं होती है पर अचार के कलर को बहुत अच्छा कर देती है। अब ऐड करेंगे एक चम्मच हल्दी और इसी के साथ डालेंगे एक चम्मच कलौंजी, यानी कि प्याज के बीज। इन चीज़ों को भुना नहीं जाता और न ही पीसा जाता है, इसका फ्लेवर ऐसे ही बहुत अच्छा आता है। तो देखिए तैयार है हमारा मैजिकल मसाला।
और ये बहुत ही अच्छा लगता है जब हम इसका यूज़ अचार में करते हैं। एकदम परफेक्ट अचार बनता है और आप इसे कई सारे अचारों में यूज़ कर सकते हैं। चलिए इधर देखिए, तेल भी ठंडा हो गया है। इसमें ऐड कर लेते हैं आधा चम्मच हींग, जो कि अचार के फ्लेवर को और भी ज़्यादा अनहांस कर देगी। इसको कर लेते हैं मिक्स और इसी के साथ इसमें डाल देते हैं सारी कटी हुई सब्जियाँ। एक बार आप इस तरीके से अचार को डाल कर देखिए, सभी को ये अचार बहुत ही पसंद आएगा, क्योंकि इसमें हम मसालों को ऊपर से ऐड करेंगे। तो देखिए, सब्जियाँ डाल दी हैं और इनको घी में एक से दो मिनट के लिए हम पलटते हुए मिक्स कर लेंगे, ताकि सभी सब्जियों में तेल लग जाए और जब हम इस पे मसाला डालें तो वह अच्छे से मसाले को एब्जॉर्ब कर सके। देखिए, हम इन्हें बिना धूप के बना रहे हैं, इसलिए हमें इन्हें तेल में डालकर एक से दो मिनट तक चलाना है। और यहाँ पे जब आप इस तरीके से इस सब्जी वाले अचार को बनाएंगे तो वो बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर देगा। तो देखिए, सभी सब्जियों पे तेल लग गया है। आइए इसमें ऐड कर लेते हैं मसाला। तो मैं यहाँ पे तीन बड़े चम्मच भरकर अचार के मसाले को इन सब्जियों पर डाल रही हूँ। पहले हम तीन चम्मच डाल रहे हैं, अगर हमें कम लगेगा तो हम बाद में थोड़ा सा मसाला और ऐड कर लेंगे। और इसी के साथ इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। तो मैं यहाँ पे डेढ़ चम्मच नमक का यूज़ कर रही हूँ। आप नमक को अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो चलिए वापस से इन सब्जियों को टॉस करते हुए मसालों में मिक्स कर लेते हैं। मैंने आपके साथ अपने चैनल पर आंवले का अचार और मोटी वाली हरी मिर्च के अचार की रेसिपी को भी शेयर करा है, आप उन्हें भी ज़रूर देखिएगा। वो अचार भी बहुत ही टेस्टी बनते हैं और आप उन्हें लंबे समय तक भी स्टोर कर सकते हैं कुछ ट्रिक्स और टिप्स को फॉलो करते हुए। देखिए, सभी सब्जियों पे मसाला अच्छे से लग गया है और ये देखने में बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग लग रही है। इस स्टेज पर हम हल्का सा नमक टेस्ट कर कर देख लेते हैं कि नमक कम तो नहीं है। तो यहाँ पे मुझे नमक हल्का सा कम लग रहा है, इसलिए मैं थोड़ा सा नमक इसमें और ऐड कर लेती हूँ। तो आधा चम्मच नमक इसमें और डाल लेते हैं और इसको वापस से मिक्स कर लेते हैं। देखिए, एक बार में ज़्यादा नमक ना डालें वरना अचार ख़राब भी हो सकता है, इसलिए थोड़ा-थोड़ा कर कर ही नमक को ऐड करें। तो अचार एकदम तैयार है और बहुत ही टेम्पटिंग लग रहा है। चलिए अब इसमें एक बहुत ही मज़ेदार चीज़ को ऐड करेंगे जिससे ये अचार काफ़ी लंबे समय तक बिना ख़राब हुए बढ़िया बना रहेगा। तो यहाँ पे मैं नींबू के रस का यूज़ कर रही हूँ। ये अचार को इंस्टेंट खटास भी देगा और अचार में प्रिजर्वेटिव का भी काम करेगा। तो यहाँ पे मैं दो नींबू के रस का यूज़ कर रही हूँ। नींबू को निचोड़ने के बाद इसे वापस से मिक्स कर लेंगे।
और तैयार है हमारा मज़ेदार मसालेदार विंटर स्पेशल सब्जियों का अचार। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे बताएं कि आपको ये चटपटे अचार की रेसिपी कैसी लगी। इधर देखिए, ये जो मसाला बच गया है इसे हम स्टोर कर कर रख लेंगे और इसका यूज़ हम अचारी बैंगन बनाने में या फिर किसी और अचार में कर सकते हैं। चलिए अचार को एक बाउल में पलट लेते हैं और कलर से ही आपको पता लग पा रहा होगा कि ये अचार कितना बढ़िया लग रहा है और खाने में भी ये अचार बहुत ही स्वादिष्ट बना है। आप इसे बासी पराठे के साथ, खिचड़ी के साथ या फिर ट्रैवलिंग में भी आप इसको लेकर जा सकते हैं। तैयार है हमारा एकदम विंटर स्पेशल सब्जियों का अचार। इसे स्टोर करने के लिए यहाँ पे मैंने कांच के जार का यूज़ करा है, जिसको मैंने अच्छे से सुखा लिया है और एक बार कपड़े से पोंछ भी लिया है। आप भी कोशिश करें कि अचार को कांच के बर्तन में ही स्टोर करें। चलिए अचार को डिब्बे में पलट लेते हैं और आपको इस अचार को धूप में रखने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। ऐसे ही ये अचार लंबे समय तक बढ़िया बना रहेगा और खाने में एकदम बढ़िया टेस्ट देगा। तो बताइए, लग रहा है ना टेम्पटिंग ये गाजर और मूली का चटपटा अचार? फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आप लोग मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो कर सकते हैं with the same ID food junction by Neha. डिब्बे को थोड़ा टॉस कर लेंगे ताकि तेल पूरे अचार में लगता रहे और इस मसाले को इस डिब्बे में कर कर मैं स्टोर कर लूँगी और आगे भी मैं इसे यूज़ करूँगी किसी भी रेसिपी में, तब मैं उसकी वीडियो आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में और भी मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and thank you for watching और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Bye bye.